क्या हुआ जब 450 सालों बाद कावड़ यात्रा के दौरान दिखाई दिया एक दिव्य शेषनाग और उसने किस तरह बचाई दो कावड़ यात्रियों की जान, इस घटना को जानकर आपके पैरों तले भी जमीन खिसक जाएगी। शुरुआत करने से पहले महादेव के सभी सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। दोस्तों, कावड़ यात्रा एक पवित्र और बेहद ही कठिन यात्रा होती है। इस यात्रा के दौरान भक्त पवित्र स्थानों से गंगा जल लेकर आते हैं और भोले बाबा का अभिषेक करते हैं। ज़्यादातर लोग गंगा जल गौमुख, गंगोत्री, ऋषिकेश और हरिद्वार से लेकर आते हैं और महादेव का जलाभिषेक करते हैं। बात है सन 2016 की। उत्तर प्रदेश के झांसी में रहने वाले दो भाई राकेश और सुरेश हर साल कांवड़ यात्रा निकाला करते थे और उस साल सावन के प्रारंभ होते ही उन्होंने कांवड़ यात्रा की शुरुआत कर दी। उनके साथ झांसी के और सत्रह लोग उनके साथ कांवड़ यात्रा में शामिल हुए थे। वे लोग हरिद्वार जा रहे थे और वहां से गंगा जल लाकर भोले बाबा का जलाभिषेक करना चाहते थे, परंतु उन्हें इस बात का अंदाजा नहीं था कि इस कांवड़ यात्रा में महादेव उनकी बहुत बड़ी परीक्षा लेने वाले थे। दरअसल झांसी से हरिद्वार की दूरी 622 किलोमीटर है, जिसका सफ़र उन्हें पैदल ही तय करना था और इस सफ़र को तय करने में उन्हें तकरीबन छः से सात दिन लग गए। परंतु जब वे हरिद्वार पहुंचे तो वहाँ बहुत तेज बरसात हो रही थी। दरअसल पहाड़ी और मैदानी क्षेत्रों में लगातार कई दिनों से हो रही बारिश के चलते उस दिन गंगा का जल स्तर बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। परंतु राकेश और सुरेश के साथ अन्य कांवड़ यात्री हर हर महादेव का नारा लगाकर बरसात में ही निरंतर आगे बढ़ते जा रहे थे। लेकिन जब वे लोग हरिद्वार के भीमगोड़ा बैराज इलाके में पहुंचे तो वहां के पुल का जल स्तर अचानक से बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया। वहां पर बरसात इतनी तेज़ थी कि वहां मौजूद बांध कुछ ही देर में टूट गया और बाढ़ जैसे हालात बन गए और उस बाढ़ की चपेट में सुरेश और राकेश के साथ उसके सभी कांवड़ यात्री आ गए। लेकिन वहां पर राकेश और सुरेश ने बहुत बड़ी बहादुरी दिखाई, चूँकि वे सभी कांवड़ यात्रियों को अपनी जिम्मेदारी पर लेकर आए थे, इसलिए अपनी जान की परवाह किए बगैर उन्होंने सभी को एक एक करके सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया।
उन्होंने सभी सत्रह कावड़ यात्रियों को उचित स्थान पर पहुंचा दिया था, लेकिन वे दोनों भाई खुद को बाढ़ की चपेट से नहीं बचा पाए और देखते ही देखते दोनों भाई बाढ़ में बह गए। उन्हें अंदर ही अंदर ऐसा लग रहा था कि अब वो जिंदा नहीं बच पाएंगे, लेकिन मन में एक संतुष्टि थी कि उन्होंने अपने साथी कावड़ यात्रियों को उचित स्थान पर पहुंचा दिया था। दोनों ही भाइयों ने एक दूसरे के हाथ पकड़ रखे थे और वे एक साथ बाढ़ के प्रवाह में बह रहे थे। लेकिन उसी समय वहां पर एक बहुत बड़ा चमत्कार हुआ। दरअसल उन दोनों का हाथ एक मोटी सी रस्सी से जाकर फंस गया और उस रस्सी के माध्यम से वे धीरे-धीरे आगे बढ़ने लगे। अब वो एक रस्सी ही थी जो मात्र उनके जीने का सहारा थी और उसके बलबूते पर वो देखते ही देखते एक सुरक्षित स्थान पर आकर पहुंच गए। लेकिन जब उन्होंने सुरक्षित स्थान पर पहुंचने के बाद होश संभाला और पीछे मुड़कर देखा तो वहां का नज़ारा देखकर वो बहुत ही ज़्यादा चौंक गए, क्योंकि उनको भगवान शेषनाग ने स्वयं दर्शन दिए थे और जिस चीज़ के माध्यम से वे लोग सुरक्षित स्थान पर आए थे वो कोई रस्सी नहीं बल्कि शेषनाग की पूंछ थी। उन्होंने उस स्थान पर शेषनाग भगवान को साष्टांग दंडवत प्रणाम किया, जिसके बाद वे विलुप्त हो गए। राकेश और सुरेश पुनः अपने साथियों के साथ हरिद्वार गंगा नदी पहुंचे। वहां से अपनी कावड़ में जल भरा और पुनः झांसी आकर महादेव का सच्चे मन से जलाभिषेक करा। इस घटना को लेकर आपके क्या विचार हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चूँकि इस साल की कावड़ यात्रा शुरू हो चुकी है तो समस्त कावड़ यात्रियों को हमारी ढेर सारी शुभकामनाएं। अगर आप रोज़ाना ऐसी घटनाएं देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। अभी के लिए आप सभी दर्शकों को हर हर महादेव।